Hello friend, welcome to glamorous beauty gate. आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि बालों के लिए घी का उपयोग कैसे करें और इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम सबसे पहले बात करते हैं कि बालों के लिए घी किस प्रकार से फ़ायदेमंद है। बालों को यह मुलायम बनाता है, साथ ही डैंड्रफ कम करने में काफ़ी मददगार है और यह हेयर टेक्सचर में सुधार करता है और बालों को सुलझाने में मददगार है। स्कैल्प इन्फेक्शन से भी यह हमें बचाता है और हेयर ग्रोथ में काफ़ी मददगार साबित होता है। साथ ही समय से पहले बाल सफ़ेद होने से बचाता भी है। तो आइए हम बात करते हैं कि बालों के लिए घी का उपयोग कैसे करें। सादा देसी घी अगर लगाना है तो तीन से चार चम्मच घी लें और एक शावर कैप ले लें। सबसे पहले घी को गुनगुना कर लें। अब बालों को छोटे छोटे भाग में बांट लें। फिर हाथों की उंगलियों की मदद से जड़ से लेकर पूरे बाल में घी लगाएं। बालों में जब घी अच्छी तरह से लग जाए तो शावर कैप पहन लें। फिर बीस मिनट तक बालों में ऐसे ही कैप लगा रहने दें। इसके बाद बालों को गुनगुने पानी और शैम्पू से धो लें। पंद्रह दिन में एक बार इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आप चाहें तो दो से तीन चम्मच घी लें और दो चम्मच बादाम का तेल और एक चम्मच नींबू का रस लें। इसका प्रयोग करने के लिए एक बाउल में तीनों सामग्रियों को अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद बालों को छोटे छोटे हिस्सों में बांट लें। फिर इस मिश्रण को स्कैल्प और पूरे बालों में अच्छी तरह से लगा लें। मिश्रण लगाने के बाद कुछ मिनट तक अच्छे से सिर की मालिश करें। फिर इसे तीस मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें। फिर इसके बाद बालों को गुनगुने पानी और शैम्पू से धो लें। इस हेयर मास्क का इस्तेमाल दो हफ्ते में एक बार किया जा सकता है। इसके अलावा आप चाहें तो घी और ऑलिव ऑयल भी मिक्स करके लगा सकते हैं। इसके लिए आप दो बड़े चम्मच घी लें और एक बड़ा चम्मच ऑलिव ऑयल लें और शावर कैप का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले एक बाउल में घी और ऑलिव ऑयल मिलाकर उसे गुनगुना कर लें। अब इस मिश्रण को स्कैल्प सहित पूरे बालों में अच्छी तरह से लगा लें। फिर दो से तीस मिनट तक हल्के हाथों से सिर की मालिश करें। इसके बाद सिर को शावर कैप से कवर कर लें और बीस मिनट के लिए वैसे ही छोड़ दें। फिर आखिर में बालों को गुनगुने पानी और शैम्पू से धो लें। हफ्ते में एक बार इस हेयर मास्क का इस्तेमाल किया जा सकता है। आप चाहें तो दो से तीन चम्मच घी लेकर उसमें एक या दो चम्मच एलोवेरा जेल भी मिला सकते हैं या फिर एक चम्मच नारियल तेल और दो से तीन चम्मच घी भी ले सकते हैं। लेकिन इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि घी के अधिक इस्तेमाल से ऑयली स्कैल्प की समस्या हो सकती है। ऑयली स्कैल्प के कारण मुहासों की समस्या हो सकती है, इसलिए घी का बहुत अधिक इस्तेमाल न करें।